हेलो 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 एवरिवन क्या मैं ठीक से दिखाई और सुनाई दे रहा हूँ बताईए हेलो हेलो एवरिवन कौन कौन आ गए है बताईए लाइव चार्ट में हाई बोलो सबसे पहले मुझे दिख रहे है अक्षे मयूर और मिष्टी तो हेलो एवरिवन हेलो हेलो अच्छा क्या हुआ भई अच्छा स्ट्रीम डिसकस चल रही है ओके ओके चलो भई तो क्या मैं ठीक से द इपॉर्टिंट है ओके टेक्स्ट बुक सब लोग निकाल लो और बताओ मुझे क्या मैं ठीक से दिखाई और सुनाई दे रहा हूँ हाँ तु ठीक ठाक दिख रहा है ओके ओके चलो सो लेट स्टार्ट विट टुडेश सेशन चलिए शुरू करते हैं इसको बैग्राउंड बताईए क्या होगा अब यह क्या है ओके ठीक है ओके तो मयूर बोल रहा है वन का सी होगा एक सेकेड एक सेकेड एक सेकेड ओके तो वन का सी बोल रहा है ओके बाकी लोग को क्या लगता है हाँ वेरी नाइस बिल्कुल सही जवाब सभी लोग बिल्कुल सही जवाब ओके अ जो कि क्या है, क्या है भई, transfer of information from molecules of DNA to mRNA is called transcription, ठेक है, similarities in initial stages indicate which evidence, initial stages बोला है, तो 2 का C होगा, C क्या है भई, embryological evidence, very nice, अरे अक्षय एक के बाद एक सही जवाब देता जा रहा है, वाह, चलो, तो यह सही जवाब है, मिश्टी ने भी सही जवाब दिया है, dash is a vestigial organ in human beings, कौन सा है Okay, Hello, Lakshmi, Prasanna, Annam, Hello, Hello, बताईए, चलो, सही answer क्या है, बताईए, तो 3rd का, सभी लोग क्या दे रहे है, Okay, D, Okay, Akshay बोल रहा है, D, मिश्टी बोल रहे है, D, और Lakshmi, Please, question number के साथ answer लिके, नहीं, तो मुझे समझ भी ने आएगा, किसका answer दे रहे है, Okay, So, yes, all of the above, wisdom teeth हो गया, ear muscles हो गये, body hairs हो गये, सबके सब vestigial organs है, they are not at all useful, in the present situation, चलो, next, protein located in bones is what, थोड़ा इसको zoom in करते है, तो मैं ठीक से दिखेएगा, ठीक है, थोड़ा zoom in कर लिया, मैं थोड़ा side में हट गया, Okay, चलो, protein located in the bones is called, Okay, अरे, मयूर एकदम बल्क में answer दे रहा है, 5 का C होगा, का कह दिया, एक second, 4 का दिया, D, हाँ बही, बिल्कुल सही जवाब है, ओसीन, तो हेलो, और कौन आ गया, अधित्य जकताब, हेलो, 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 आरियन भाई, सबी लोग आ चुके सेशन के अंदर, तो 4 का होगा, ओसीन, bones के अंदर, ओसीन, protein होता है, चलो, 5 का क्या क्य दे रहें, देखते है, which of the following vitamins is necessary for synthesis of NADH2, तो actually, the correct answer is, vitamin B2, very nice, 5 का C होगा, बिल्कुल सही जवाब, सभी लोग, आरियन भाई, D नहीं होगा, C होगा, ठीक है, आरियन, vitamin K is the wrong answer, vitamin B2, विटामिन B2 के जरुरत पढ़ती है, ये चीज़ आपको पता होने चाहे, फिर, dash cells divided by mitosis, और देखो, ओके, ये बोल रहा है, एक सकेंड, एक सकेंड, एक सकेंड, ये क्या हुआ अबी, एक सकेंड, हेलो, हेलो, लाग हो रहा है, अबे यार, ये, इसने तो हद कर दी, यार, हमेशा लाग होता है, एक सकेंड, वन सकेंड, एक सेकंड एक सेकंड यार एक सेकंड चल रही है स्ट्रीम हेलो हेलो स्ट्रीम चल रही है स्ट्रीम चल रही है आरी क्या मुझे आरी Municipal कशल एभी आरी स्ट्र्ीम के आरी क्या अरे यार य यह अध दोगे यार इसकी तो चल रही है अभी चल रही है हेलो हेलो, चल रही है, ओके, ओके, क्लियर क्या, क्लियर, क्लियर क्या बोल रहा है भाई, अच्छा, अब सुरो, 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 एक काम करते हैं, सुनो, मैं ना इसका एक पर्मनेंट सेलुशन करता हूँ, ठीक है, मैं इसका पर्मनेंट सेलुशन करता हूँ, जरा एक सेकेंड एक सेकेंड तुम लोग आंसर करो मैं इसका एक पर्मनेंट सेलुशन करता हूँ ठीक है यू पीपल ट्राय टू आंसर मैं थोड़ा और इसको नीचे कर देता हूँ मैं एक सेकेंड रुख जाओ मैं पर्मनेंटी इसका सेलुशन करूंगा जस एक सेकेंड रुख जाओ एक सेक कि अब भी लाग होने वाला है तो बस एक सेकेंड रुख जाना थोड़ी सी पेशेंस रखना अभी एक पर्मेनेंट सेलुशन हो जाएगा आपके लिए जिससे की वापस से लाग ना हो ओके एक सेकेंड रुख जाओ ओगया हो गया होगया एक सेकेंड मुझे चेक करने दो ओके अभी चलेगा वेरी नाईस हेलो हेलो सब अभी चल रहे ओके हाँ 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 ओके अभी चल रहे ना अब चल रहे अब चल रहे क्या है क्या अब बता सकते हैं प्लीज चल रहे ओके हाँ चल रहे ओके वेरी नाइस उसका घर अरे वाई देखो मैंने नेटवर्क ही चेंज करड़ा ठीक है अब नहीं होगा अब थैंक्फुली अभी नहीं होगा ओके तो इसका सही जवाब है जैसा कि आपको पता है इस बोथ एंड सी सुमाटिक और स्टेंप सेल्स उसके फर्स टेप अफ केरियो काइनसी क्या होते है तो वहता है प्रोफिज आज यौल नो फिर डाश इस नौट पार्ट ऑफ माइट ऑससिस का क्या पार्ट नहीं होता है इसमें से तो डिपलोटिन डिपलोटिन फेस होता है आपका मियोसिस में उसके बाद वी गेट डाश यह किसी और में नहीं को पता है नाइन का क्या होगा ओके ओके ठीके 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 वरिनाइस यह सो सौरी विफा आपfer इसे में रोज आना यहीइ सेलूशन करूंगे ठीके आज जो मैंने किया है यहकिन सेना डूसट जू hen दो म्हें 약 होगा वननासी है इंग्ते sono इ लिपिड लिपिड में से हर ग्राम लिपिड में से आपको नौ किलो कैलरी मतलब 9000 कैलरी बिलती है अंडेस्टोड लिपिड मतलब फैट्स बिसे कलिए इन हुमन्स देर डैश पैड्स ऑफ क्रोमोजोम 10b okay okay very nice बिल्कुल सब्सक्राइब हुमन्स में 23 पैड्स ऑफ क्रोमोजोम होते है वाल टोटल 46 आज यॉल नो नाइस वेरी नाइस चलो 11 का बताओ बहुत बढ़िया ओके 9 का सी बोल रहा है अभी सी बोल रहा है वह सब होने के बाद सी बोल रहा है तो चलो बहुत बताओ 12 का ओ बाइनरी फीजन सिर्फ यूनिसलर में होता है जैसे कि अमीबा हो गया जैसे कि पैरामीशियम हो गया है कि नहीं तो बाइनरी फीजन क्या है यूनिसलर में करेक्ट चलो next find the odd man out stigma and third style over e okay बताओ 12 का क्या होगा 12 का b okay 12 का b होगा क्या देखते हैं ज़रा question find the odd man out हा करेक्ट सभाब है अंतर होगा क्यूंकि stigma style over e यह क्या है female reproductive system में आते हैं कि नहीं किसी भी flower के और अंतर क्या है यह है अंड्रोशियम का पार्ट मतलब male reproductive system का पार्ट very nice 13 14 15 चलिए बताइए फास्ट हेलो शिवा भाई शिवा भाई आज बहुत दिनों बाद मतलब बहुत देर बाद दिखें ओके शिवा भाई बोल रहा है butbebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebebe और कौन है आरियन और कौन है मयूर और कौन है और कौन है भई बस इतने ही लोग है और लक्षमी प्रसन्न यह बोल रहा है 13 का C 13 at the time of birth there are dash oocytes in the ovary of a female fetus C होगा क्या बाकी लोग बता सकते हैं C होगा क्या ओके आरियन भी C बोल रहा है कोई बता सकते हैं C ही होगा क्या जल्दी बताइए फास्ट फास्ट 13 का C होगा क्या लगता है सबको इसका सही जवाब कौन बता रहा है 14 का A बोल रहे है जो की है हमारा सरोगेसी सरोगेसी में क्या होते है एक दूसरी औरत के यूटरस के अंदर एंब्रियो को इंब्रियो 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 इंप्लांट होता है। इस ओरत को क्या बोलते हैं 15 A लेकिन science one perfectly nice science two अच्छे से हुआ है लेकिन science one perfectly ओके-ओके science one का भी होगा होगा-ओका कल होगा शायद कल नहीं तू परसो देखते है ठीक है तो 15 का लोग बोल रहे है very nice बिल्कुल सही जब बिल्कुल सही जब 15 का A होगा uterus embryo का implantation uterus as you all know चलो बेको बता सकते है उस mother ठीक है मैंने answer पूरा नहीं बता है तो उस औरत को क्या बोलते है जिसके uterus में embryo को implant किया जाते है क्या कहते है उसे 14 का हा 16 का A होगा very nice हाँ in human sperm production occurs in the organ testis तो यह है plural form singular form में I आता है आपे plural में E आता है correct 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 बिल्कुल सही जवाब है कोई बता सकता है उस औरत को क्या कहते है shortage अरे भाई shortage नहीं सरोगेट मुझे लगता है autocorrect होगा शीवा का मयू रक्षय मिष्टी बिल्कुल सही जवाब surrogate mother एगे नहीं surrogate mother कहते है और कौन है भाई Aryan भाई if you know आप भी आंसर दीजिए 16A 17C बोल रहा है Aryan हाँ 16 का एगे हो गया तो बिल्कुल सही जवाब है testis 17 का क्या होगा बताओ pregnant mother supplies nourishment to her fetus through तो बिल्कुल सही जवाब है placenta placenta क्या होता है blood rich blood rich क्या कहते है एक ऐसा extension सा बन जाता है uterus के अंदर इसमें बहुत सारा blood रहता है और उस blood में से nutrition जाता है है कि ने जो भी हमारा खाना है अपन खाना खाते है न वो खाना digest हो के blood में absorb हो जाता है और फिर वो blood पहुचता है embryo के पास okay 17 का बोल रहा है B 17 का B के हाँ 17 का B होगा 17 का C नहीं होगा आरियन 17 का ovary कैसे हो सकता है ovary से नहीं मिलता है nourishment ovary से तो वो उसाइड बहार निकलता है है कि ने चलो भी और बताओ क्या होगा 18th dash twins are formed from single embryo भई single embryo से क्या होता है okay misty ने delete कर दिया okay हाँ surrogate मंदर 18 का B भी बोल रहा है अक्षे very nice monozygotic क्योंकि एक embryo है तो एक embryo किससे बनेगा एक zygote से है कि नहीं zygote zygote से फिर embryo बनता है तो अगर एक zygote होगा तो एक embryo तो इसलिए monozygotic से single embryo dizygotic से दो embryo है कि नहीं चलो pollen grains are formed by dash division in locules of anthers मैंने यह पढ़ाते समय explain किया था यह मैंने पढ़ाते समय locules अगरा क्या होते हैं मैंने explain किया हुआ है तो मैं अभी वापस explain नहीं करूंगा if you want क्योंकि यह थोड़ा detailed है you can go and look at the explanation of the third chapter ठीक है channel पे available है yes 18 का तो B होगा सही जवाब है और जिनोंने अभी तक stream को like नहीं किया है अभी के अभी stream को like करो और चैनल पे नए हो तो subscribe ठीक है जल्दी से subscribe करो जो लोग भी नए है और भाई answer दे दो जल्दी से pollen grains are formed by dash division in locules of anther क्या होता है कौन सा division होता है इदर Aryan बोल रहा है 19 का B 19 का C C होगा amitosis mitosis really do you think so यह nightbot कौन है यह हमारा सरकारी रौकर है शिवा भाई जिसको हम हर महिने 2 करोड पे करते है ठीक है चलिए हाँ और वो बार बार आपको याद दिलाता रहता है like और subscribe की ठीक है हाँ ओके तो बताइए भाई इसका क्या होगा किसी को नहीं याद शॉर्ट में करना भाई वो लंबा है वो लंबा explanation है वो थोड़ा लंबा explanation है मैं ऐसे नहीं शॉर्ट में कर सकता हो तुम थर्ड चैप्टर एक काम करो मैं ग्रूप पे आपको लिंक डाल दूँगा उस वीडियो के ठीक है उस वीडियो को जाके देख लेना ठीक है थर्ड चैप्टर का जो वीडियो है न वो उसकी लिंक में ग्रूप पे डाल दूँगा थुड़ी दिर बाद सेशन के बाद टेलिग्राम ग्रूप पे वहाँ पे देख लेना तो तो करेक्ट को डिवाइड होकर उसके चार पोलन ग्रेंज बन जाते हैं अंडेस्टूड एक लोक्यूल को तुम जब मियॉसिस करते हो तो उसका चार पोलन ग्रेंज बनता है अंडेस्टूड इस इस बेसिक ठींग एक संटेंस में एक्स्प्लेनेशन ओके नव एसेक्श्यल सब्रक में दिया हुआ है ऊसके एक सकेंग इयमायटॉसिस कापड़ा था अंपने एक सकेंग है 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 कंसे इसमें अब थोड़ा भूल गया हुआ से क्योंकि बहुत दिनों बात पढ़ रहू प्रचिजण त्यंक्ट और ऑच्छिव भी तो A is the correct answer ठीक है A mitosism बात में देख लेंगे चलो Asexual reproduction occurs by dash cell division तो 20 का A बोल रहा है Akshay mitotic very nice mitosis होता है Asexual में meiosis होता है sexual में this method of asexual reproduction is seen in paramecium Akshay क्या बोल रहा है ओके ओके ठीक है अक्षय बोल रहा है 21 का A okay very nice हा मिष्टी के भी सही जवाब है तो 21 का A होगा क्या this method of asexual reproduction is seen in paramecium transverse हा करें एक सगेंड ट्रांसवर्स हा ट्रांसवर्स होगा ऐसे ऐसे कटता है न पारामिश्यम ऐसे कटता है horizontal तो उसको कहते है ट्रांसवर्स simple binary fusion मतलब कैसे भी divide हो जाते है for example amoeba paramecium बराबर इसे टेढ़ा कटता है horizontal तो उसको कहते है ट्रांसवर्स और यूग लेना ऐसे ऐसे सीधा कट होता है उसको कहते है longitudinal okay simple चलो in meiosis the number of chromosomes becomes क्या बोल रहा है सब लोग 22 का c बोल रहा है मयूर और अक्षय बोल रहा है ए अच्छा c ओके हाँ ठीक है c बोल रहा है तो meiosis में number of chromosomes half हो जाते very nice बिलकुल सही जवाब एक हाँ हाँ हो जाते हाँ सही जवाब है okay generally every month dash ovum is released in the abdominal cavity alternately from each ovary हर महीने abdominal cavity में abdominal cavity मतलब basically uterus में ठीक है uterus पे कितने ovum निकलते है alternately हर एक ovary में से कितने ovum हर महीने 23 टेलिग्राम का group मेरे भाई के phone पे join है मेरे phone पे space कम है मेरा mobile सस्ता है तो ठीक है ना उस पे मैं link send करूंगा वो link तुम share कर ले ना अपने है mobile पे WhatsApp के दुरू अगरा ठीक है 23 का A 24 का D बोल रहे है 23 let me see let me see 23 क्या है हाँ very nice one ovum होता है वो एक ovum जाता है सबको याद है कि डाइग्राम याद है कि बाद हम ठीक है डाइग्राम्स करेंगे जैसे ही यह quiz थोड़ा सा ऐसे खतम होने आता है ठीक है तो yes one ovum from each ovary alternately मतलब एक महीने एक ovary से एक ovum फिर अगले महीने दूसरी ovary से एक ovum ऐसे now dash is present in unisexual flower क्या बोल रहे 24 का D बोल रहे है अक्षे बोल रहे है D हाँ मयूर भी साही जवाब दे रहे है विल्कुल nice orange cam op अरे भाई वह orange इसले क्योंकि यह आपर light लगी हुए वह वह पुराने जवाने वाली होते है न औरेंज वाली इसलिए तो 24 का क्या बोला था और D बोला था क्या डी क्या है androsium and gynosium dash is present in unisexual करें सब लोग को के मिश्टी ने 23 का यह बोला है अभी तक 23 पे चल रहे है आरियन का भी सही जवाब है 24 का डी बोल रहे है सही जवाब है 25 का अक्षे ने बोला है डाइश is a chemical factor of abiotic components तो अक्षे बोल रहे है nutrients nutrients होगा सोचो nutrients होगा अनक्की are you sure are you sure nutrients ही होगा और अभी तक सब लोगों ने stream को like नहीं किया यार तुम्हारे हाथ कपकपा जाएंगे के अगर तुम like करोगे तो are you sure 25 का सी होगा are you sure 25 का सी होगा are you sure भाई ये कितना डीले है stream का 28 सेकेंड का डीले है बाब परे बाब ओके are you sure अरे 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 रुक जाओ 25 का सी होगा are you sure okay और भाई कल से क्या करेंगे पता है हाँ वेरी नाइस बिल्कुल सही जवाब है बिल्कुल सही जवाब है येस अमीच शहाद तेरे कौन लगते है मिश्टी अच्छा देखते है वही क्या बोल रहे 26 का क्या बोल रहे लोग 26 का अक्षय ने बोला ओके और किसी को आइडिया है क्या होगा तो और्गानिक कंपॉण्ड का मतलब क्या होता है कार्बन कंपॉण्ड सबको याद है ना और्गानिक कंपॉण्ड का मतलब कार्बन कंपॉण्ड जैसे की कार्बो हाइड्रेट्स हो गए फैट्स हो गए और प्रोटीन्स हो गए तो इसलिए प्रोटीन्स क्या है यहाँ पर तो KVC चल रहा है वैसे मैंने सोचा है ओके भाई लाइक कर दिया सब लोगोंने थैंक्यू सो मच सभी लोगों को ओके चलो बिल्कुल सही जवाब है 27 का क्या होगा रेर स्पीशिस कौन से इसमें से 27 अक्षय बोल रहा है D, मयूर बोल रहा है B कौन से आती है रेर स्पीशिस में अक्षय भाई सही जवाब है मयूर भाई गलत जवाब है मयूर B नहीं होगा D होगा मस्क डियर, मस्क डियर is a rare स्पीशिस ठीक है, जाइंट स्कूरल इंडिटर्मिनेट ठीक है, सबको पता है न डियर रेर है, जाइंट स्कूरल इंडिटर्मिनेट है टाइगर और लेसर फ्लॉरिकन का क्या है, बताओ टाइगर का क्या होता है can you tell me टाइगर का क्या होता है कोई बता सकता है मुझे चलिएगर का बताना, उसी के साथ साथ 28 का क्या है 28 का देखते है मयूर बोल रहा है D और अक्षे बोल रहा है अक्षे क्या बोल रहा है 28 का क्या दिया D दिया है ओके नाइस अरे कोई बात नहीं सौरी बोलने की जरूरत नहीं है हाँ वेरी नाइस इंडिटर्मिनेट जाइंट्स कुछ अरे इसका तुम आन्सर ही बता दिया था ऐकरेंज का डाइवर्सिटि अमंग लिविइंग ओर्गानिसम्स इम स्पिशिज wall डैश डाइवर्सिटी मताओ 29 का यह बोल रहे हैं व्ष्टी यह इसमें लोग φस्ते है 29 का यह नहीं होगा हाँ informs ही बोला 29 का जेनेटिक होगा ध्यान से पढ़हें एक बार सोच Signal के दो हो एक ही species के अंदर अगर diversity है for example अभी हम humans है हम सभी के सभी humans है तुम लोग जो भी लोग quiz में वो सब भी humans है लेकिन हम लोग सब लोग दिखने में अलग है है कि नहीं दिखने में अलग है height अलग है weight अलग है वो क्यों क्यों कि हमारे genes हमारे DNA में difference है okay that is why genetic diversity species diversity वाला अलग species का present होना जैसे humans है squirrels है tigers monkeys that is called species diversity okay चलो very nice तो यह समझ में आ गया चलो कोई बता सकता है मुझे red panda and musk deer हाँ very nice red panda and musk deer are rare species very nice अक्षे ओके और क्या बोल रहे है lesser florican endangered species हाँ सही है tiger vulnerable very nice अक्षे को पूरा याद है very nice चलो चलो 28 का D बोल रहे है 28 क्या है अच्छा इसका indeterminate species तो giant squirrel as you all know 29 का B बोल रहे है बिल्कुल सही जवाब है और क्या है भई 30 का क्या बोल रहे है modern civilization dash has become a primary need क्या बन गया भई primary need क्या बन गया 30 का देखू तो मैं C लिख रहे मयूर शिवा लिख रहे है आरे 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 इतना confusion ओके अक्षे लिख रहे है D मयूर लिख रहे है C और शिवा लिख रहे है और आरे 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 लिख रहे है C अरे भई क्या पढ़ाई किये तुम लोगों ने है जिन लोगों ने A, B और C बोला है क्या पढ़ाई किये तुम लोगों ने इतनी simple चीज याद नहीं है तुम्हे 5th chapter towards green energy पहले ही page पर दिया हुआ है energy has become a primary need that's why पूरा chapter है उसके लिए है कि नहीं सो modern में देखो रोटी कपड़ा मकान food law shelter ये तो पुराने जबाने से है कब से है ये तो भाई हमारे पुराने पूरवजों को भी रोटी कपड़ा मकान तिनों चाहिए था ठीक है तो वो modern civilization की कैसी हो गए सोचो जरा है कि नहीं तो energy is the correct answer चलो 31 देखते हैं confusion yes okay मेर भी सेम है या दिखने में अलग अलग है what do you mean शिवा भाई दिखने में सेम या दिखने में अलग अलग है ओके अक्षय बोल रहा है 32 का B होगा ओके पहले 31 का तो देदो 31 का क्या है 31 का सी लिख रहे है 31 का सी लिख रहे है हाँ very nice 31 का electromagnetic कि किस ने दिया थे Michael Faraday ने सबको याद है Michael Faraday ने दिया हुआ principle of electromagnetic induction जिसको मैं explain कर चुका हूँ science 1 वाली classes में with animations याद होगा है कि नहीं तो वो किस दे दिया था Michael Faraday ने और आज के electric power plants इसी system पर based principle of electromagnetic induction was invented वा रहे आप भी तो answer बता है Michael Faraday very nice सभी लोग बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं अभी क्या करेंगे कर से मैंना इसे points देंगे सबका competition रखेंगे देखते कौन सबसे अच्छे सही जवाब देता है चलो in the power plant based on nuclear energy dash is used to rotate the generator nuclear energy में 33 का शिवा क्या बोल रहा है energy तो food से ही मिलती है अरे यह अलग energy है इस energy का मतलब है electricity इस energy का मतलब electricity है शिवा ओके यहाँ पर energy का मतलब है electricity electricity electrical energy ऊके चलो 31 का ओके 33 का क्या बोल क्या बोल रहे लोग 33 का बोल रहे है 33 का बोल रहे है A Okay, मिश्टे ने delete कर दिया पता नहीं क्यों सब लोग A बोल रहे है वेरि नाइस बिलकुल सही जवाब steam turbine होता है nuclear energy में क्या होता है नुक्लियर एनेर्जी होती है, उससे क्या होता है, हीट जनरेट होती है, उस हीट से पानी गरम होता है, उस पानी के गरम होने से स्टीम बनती है, और स्टीम से टर्बाइन घुमता है, यह नुक्लियर एनेर्जी का बेसिक सिस्टम है, सबको पता है, तो स्टीम टर्बाइन इ I will give my best very nice very nice तो भाई सभी लोग कल से साड़े 8 को आना और अपने दोस्तों को भी बुलाना भाई competition चाहिए ठीक है अच्छे से competition चाहिए जिससे की CET के अच्छी तैयारी हो यह कि नहीं 34 का बोल रहे है C ओके बाकी लोग क्या बोलते है क्या लगता है तुभे भाई यार 30 seconds का डीले है क्या बोलू मैं 30 seconds का डीले है मतलब यहां पर मैं बोल रहा हूँ और तुम्हें 30 seconds बाद हो दिखरा है चलो भाई 34 का क्या होगा एक C है C बोल रहे है अक्षे है बाकी लोग को क्या लगता है C होगा क्या दो यह थिंक C होगा लेट सी 34 का मैं यूर भी C बोल रहे है तो 34 का very nice C होगा तीन न्यूट्रॉन होते है तो क्या होता है एक यूरेनियम का आटम है उसके उपर एक न्यूट्रॉन का बंबार्डमेंट होगा तो उससे तीन न्यूट्रॉन निकलेंगे अब वो तीन न्यू है कि नहीं यह बढ़ता जाता है ओके नौ काइनेटिक एरजी इन फ्लोइंग वाटर ड्राइव डैश टू जनेरेट इलेक्टिसिटी थर्टी फाइव का मैयूर ने बोला है ए ओके मिश्टी बोल रहे है थर्टी फाइव का सी ठीक है यहाँ पे भी कन्फूजन चल रहा है बाकी लोग को क्या लगता है थर्टी फाइव का क्या होगा ओके अक्षे क्या बोल रहा है थर्टी फाइव का सी होगा आरियन भी बोल रहा है थर्टी फाइव ने तो थर्टी फोर दिया हुआ है थर्टी फाइव का क्या लगता है यार लेट सी थर्टी फाइव भही सी होगा न टर्बाइन water mill तो आवारे ऐसा शब्द ही नहीं न टेक्सब्स्बूक में एक ऐसे होगा water mill नाम को कोई शब्द ने है टेक्सबूक के अंदर water mill is wrong turbines is correct ठीक है तो जोग से पानी आता है उस पानी से टर्बाइन घूमता है ठीक है और फिर क्या होता है electricity generate होती है simple चलो wind turbines with capacity dash are commercially available क्या बोल रहे है 36 का 36 का क्या क्या बोल रहे है लोग let us see 36 का 36 मयूर भाई 36 का क्या होगा अक्षे क्या बोल रहे है 36 का ये बोल रहे है बाकी लोग को क्या लगता है 36 का क्या होगा कई लोग है जो easy question को answer कर रहे है और hard question को skip कर रहे है सही है भाई सही है 38 का आ रहे शीवा भाई डायरेक 38 पे कूद गए 36 का ये होगा क्या 1 kilowatt to 7 megawatt बाकी लोग को क्या लगता है very nice तो बिल्कुल सही जवाब है 35 C है गलती से type हो गया ओके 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 no problem तो भाई very nice 1 kilowatt to 7 megawatt अब ये जो छोटे छोटे होते 1 kilowatt वगेरा ये आपके घर के छत पे भी लगा सकते है और 7 megawatt मतलब बहुत जादा बहुत जादा बिजली है वह बहुत जादा इकदम बड़े बड़े जो windmills दिखते है ना उनको 7 megawatt तक की energy होती है तो yes 1 kilowatt to 7 megawatt चलो solar photovoltaic cells convert the solar radiation energy directly into which energy 37 क्या होगा 37 मयूर ने ए लिखा है अक्षय ने c लिखा है भाई इसमें कैसे confused हो सकते हैं तुम लोग अरे अच्छा अक्षय का गलत है मयूर का सही है इस बार अरे देखो solar जब तुम लगाते हो एक घर के उपर solar तो उससे kinetic energy थोड़ी generate होते kinetic मतलब क्या kinetic मतलब energy due to movement तो क्या move हो रहा है कुछ में move नहीं हो रहे तर्बाइन भी नहीं होता उसमें तो साधा तो kinetic कैसे होगी kinetic is wrong electrical is correct ठीक है सीधे AC power बनती है alternate current DC बनती है sorry direct current फिर उसको convert करते AC में alternate current क्योंकि हमारा जो भी घर पर appliance चलते maximum appliance चलते AC पर alternate current पर ओके चलो 38 का क्या बोल रहे लोग let me see okay hello hello 38 का क्या बोल रहे ए बोल रहे शीवा ओके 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 अरे 40 पर भी कूद गया तुम लोग रुक जाओ 38 का शीवा ए बोल रहे अक्षे भी बोल रहे लेट सी silicon solar cell of dimension one square centimeter generates current of about okay इसलिए इसलिए लोग confused हो रहे ना सोचो जारा सोचके बताओ सोचके बताओ इसको ठीक है ऐसे ही कुछ भी answer मत दो सोचके बताओ सोचके आराम से बताओ सोचके बताओ क्या होगा 38 का जिनोंने बी answer किया है उन लोगों का सही है ओके जैसे मयूर ने बी बोला है very nice हाँ DCAC में confused हुआ क्यों भाई DCAC नहीं बताओ आचा ओके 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 हाँ बई सही है भाई मयूर भाई बिल्कुल सही जवाब है बी होगा करेक्ट ओके और क्या बोल रहे लोग और मैस्टी ने अभी 36 का दिया है ओके ठीक है 39 का क्या होगा बताओ silicon solar cell of dimension 1 square centimeter generates dash potential difference अभी potential difference पूछा है 39 का क्या लिख रहे लोग 39 का मयूर लिख रहा है 0.5 वोल्ट ओके 39 का अक्षे लिख रहा है B मतलब अगें 0.5 वोल्ट अचा बाकी किसी को कुछ और लगता है वैसे यह बिल्कुल सही जवाब है 0.5 वोल्ट होगा ओके चलो अब यह आगे बढ़ते है इन न्यूक्लियर पावर प्लांट्स न्यूट्रॉंस और बंबार्डिड ओन अटम्स ऑफ अचा यह क्या बोल रहा है अरे तेरे पास करेक्ट आंसर है क्या है ना कौन सा चाहिए कौन सा चाहिए करेक्ट आंसर बताओ 40 का अक्षे बोल रहा है 40 के option में printing mistake है क्य नहीं भाई यूरेनियम 236 ही तो होता है सॉरी थोड़ा चाहिए से सर्वी दुकाम हो गया है ओके 236 ही तो होता है ने एक सेकंड चेक करो गया है चेक कर लूँ एक सेकंड मैं चेक कर लेता हूँ सही है सही है नहीं नहीं रुको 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 ओके हाँ थोड़ा printing mistake है करेक्ट और यूरेनियम 235 होता है यह चीह जीन है यूरेनियम 235 होता है देखो क्या होता है मैं तुमको एक process explain करता हूँ ठीक है जलदी से process explain करता हूँ तब तक तुम्हारे सामने और question है ही वैसे ठीक होता है nuclear power plants के अंदर तुम्हारा एक uranium 235 का item होता है उसके उपर तुम neutron bombardment करते हो तो uranium 236 का item अब यह जो uranium 236 है यह जो चीज होती है बहुत ही unstable हो जाती है और यह तूड जाती है किसके अंदर तो एक है barium और एक है krypton लेकिन यह barium और krypton में तूड जाता है कौनसा uranium 236 तो uranium 235 होता है शुरुवात में उस पर तुम neutron का bombardment करते हो तो uranium 236 बनता है और फिर वो unstable होने के कारण वो दो में तूड जाता है barium और krypton बन जाता है ठीक है चलो 40 का सही जवाब A है very nice 41 का क्या दे रहे लोग ओके ओके मैंने answer दिया हुए हा सही बात है सही बात है 41 का लोग बोल रहे है A ठीक है ठीक है ठीक है 41 का अक्षय ने दिया है ठीक है 235 होता है correct सही जवाब है शिवा बोल रहा है C शिवा किस चीज का C बोल रहा है थोड़ा ऐसे question number भी डाल दो साथ में ने तो पता नहीं चलता ना तो 41 का अक्षय बोल रहा है A बिल्कुल सही जवाब है mollusca mollusca क्या होता है mollusca for example for example mollusca क्या होता है octopus है कि दे मुलसका में octopus होता है octopus की body कैसे होती है soft and slimy okay which of the following is a hermaphrodite animal क्या कहते है सब लोग क्या होता है hermaphrodite animal तो सभी को पता है कि दोनों genders एक ही body में उसको कहते है hermaphrodite तो यह क्या बोल रहा है अरे मयूर भाई ने वापस दे दिया है bulk में answer 42 का A बोल रहा है अक्षे क्या बोल रहा है अक्षे बोल रहा है 42 का A और बाकी लोग को क्या लगता है what do you think other people 42 का A बोल रहे दोनों के दोनों बाकी लोग काफी backlog में है वैसे काफी पीछे चल रहे है तो बिल्कुल सही जवाब है harmafrodite animal का डोली ओलम एक example है ठीके है डोली ओलम कौन से है इसके अंदर आता है phylum vertebrata तो सभी को पता है phylum होता है उसका वर्टी परेटा और सब teenage होता कॉरड डेटा और सब फचन स्पाइलम होता है ये अर अदर है jul queste ऑसकी निग्व कॉरड डेटा सब्फाइलम यूरो कॉर्डेटा करेक्ट फाइलम कॉर्डेटा के चार फाइलम कॉर्डेटा के चार फाइलम होते हैं यूरो कॉर्डेटा सिफैलो कॉर्डेटा वर्टी ब्रिटा तीन होते हैं यूरो कॉर्डेटा सिफैलो कॉर्डेटा और वर्टी ब्रिटा यह तीन ग्रीम आठैका मेफ्सेका फॉर्टी त्रीदक Śोंत सुस्यंतर है चुर्डबर ह Cart GNUankaा कमें सूरत्त पॉर्ड ठीकैं परटेश प्रंडव सब्सक्राइबूर्ये इतकी सिलीन हिसलाक सब्सक्राइब बा करो 생्क्राइब किस चीज का अच्छा उसके आगे का क्या ओके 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 ठीक है अच्छा 47 का बोल रहा है ओ अच्छा 47 वैसे गलत है 47 47 का अंसर गलत एक्षे ओके बाकी लोग को क्या लगता है इसका क्या होगा 43 का इसको होगा अच्छा नाइस अच्छा नाइस अच्छा नाइस अरे बहुत सर्दी हुई है 44 का मयूर ने लिखाए ए अक्षे ने लिखाए ए प्रणव बोल रहा है अच्छा प्रणव ने पिछले वाले का अंसर दिया है ओके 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 बाकी लोग को क्या लगता है मिष्टी आर यू स्टिल हियर मिष्टी ने अंसर ही देना बंद कर दिया शिवा ने भी शिवा और ये हाँ सही है ब्रो नहीं मुलस का नहीं है मुलस का नहीं है उसका अंसर एक और बार सोचके बोलो एक और बार सोचके बोलो ठीक है वाम ब्लेड़िड अनिमल कौन सा होता है वही क्या होता है इसके अंदर से वाम ब्लेड़िड हाँ भई सही जव नहीं कि नहीं तो मैमल मैमल्स क्या होते हो भी हो थम्स होते हैं वां ब्लडडड है कि नहीं तो दाट्स बैट इस दा करेक्ट आंसर बिल्कुल सही जवाप मैं बॉड़ी इस डाश शेप टू मिनिमाइज वाटर रेजिस्टेंस 45 का क्या बोलते लोग लेट अच्छा ओके ओ भाई लाग हो रहा है हेलो लाग हो रहा है नहीं हो रहा है ना ओके वेरी नाइस प्रणो भाई भी सही जवाप दे रहें भाई यह क्वेश्चन बैंक एससी बोर्ड की है मैंने सॉल्फ किया है ओ वेरी नाइस ओके ओके मिश्टी इस हीर ठीक है अच्छा सॉल्फ किया होंगा question bank छोड़के कुछ और भी ले ले तो home your thumb का बैट है my body is dash shape to minimize resistance तो 45 का बाकी लोग को क्या लगता है लेटसी ओके shiva is here indeed yes nice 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 45 का क्या होगा what do you say 45 का क्या होगा सिर्फ अक्षय ने जवाब दिया है भी बाकी लोग को क्या लगता है और जिनों है okay yes spindle shaped है बिल्कुल सही जवाब है spindle shaped होता है जिससे water resistance ना हो correct है spindle shaped जिनोंने अभी तक stream को like नहीं किया है अभी के अभी stream को like करो okay और चैनल पर नहीं हो तो subscribe okay और रोज रात को साढ़े आट बज़े quiz होता है कल रात को जो साढ़े आट का quiz होगा वो competition type होगा तो सब लोग आ जाना डाश अनिमल is called a friend of farmers तो earthworm is the correct answer very nice which of the following animals has a hard calculus चल अक्षे भाई मोलस्का नहीं होता है मुझे भी लगा ही था okay okay मोलस्का नहीं होता इकाइनो डर्माटा होता है understood हाँ इकाइनो डर्माटा होता है ठीक है 45 का अच्छा अभी मैयूर भाई का भी 45 का आ रहा है ओके तो yes 30 सेकंड डीले इसलिए तुम्हारा आंसर लेट आएगा इकाइन इंडिस्टाइड बट यह क्या है एकाइनो डर्माटा और एकाइनो डर्माटा में क्या आता है अच्छा हाड के रिए शट एककाइन डर्माटा के साथ एक और एक और इसके अंदर होता है ना एक और क्लास के अंदर होता है तक मिल्कुल आसकते है लगिन मुझे लगता है उतनाallo क्शियर हई बिल्कुल सही जवाब है मोलस्का में होता है येस रेकि hesitate by walve kia है कि तढ़े भाई वाल्व होता है स्नेल होता है यह वह चलो और देखते है था भाई वाल्व इस नुज़ चलो सबस्क्राइब हो गया 47 का सि होगा करेक्ट 46 नहीं 47 पुरणा है ओके हाँ हाँ करेक्ट करेक्ट सॉरी करेक्ट येस सही है डैश आसेड इस यूज़ इन प्रोड़क्शन ओव विटामिन्स चलो इसका क्या होगा ओके ओके नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम चलो भई सर्दी बरदाश्ट के बाहर जा रही आजए चलो भई कौन बता सकता है मुझे प्रोड़क्शन ओव विटामिन्स के लिए कौन सा ऐसेड इस्तेवाल होता है 48 का क्या दे रहे लोग लेट मी सी मयूर ने कुछ दिया है क्या हो इतनी मयूर ने बल्क में अभी इता कोई आंसर नहीं दिया है ओके चलो भई बाकी लोग को क्या लगता है क्या होगा ओक्या आ गया आ गया 48 का मयूर बोल रहा है भी ग्लुकॉनिक ऐसेड बाकी लोग को क्या लगता है 48 का भी होगा क्या 48 का भी होगा हाँ सी होगा करेक्ट अक्षे भाई सही बोला ग्लुकॉनिक ऐसेड है बाई ग्लुकॉणिक एसिड कुछ अलग है ग्लुकॉणिक असिड का इस तमारो होता है जब तुम्हें आयों बनाने होते सही बोल्रों गोहँने एक बाद चेक कर लेता हूम quin भी चेक, हाँ, बराबर, जब तुम्हें आयन सप्लिमेंट्स, कैल्शियम सप्लिमेंट्स, वो टैबलेट्स आती है न, वो आयन की, कैल्शियम की, उसके अंदर ग्रुकॉनिक असपीज इसते मालो होता है ठेक है और विटामेंट्स के लिए लाक्टिक असदित मालो होता है, ओकल्डेस्टूड्स, लाक्टिक असद प्रोड़क्शिन अवलगेंट्स, साइट्रिक असद के लिए जो तुम्हारी टॉफी बनती है न, वो खटी वाली इंड्ति रॉन्टिस व्रडॉक्षन ये सरी चीज़ों में चलो नावडेवे दाश्य उस पर ट्रिट्मेंट डायरियय और ट्रिट्मेंट पूल्तरी ऑल्जों 49 का बोल्रहए लो हां वेरी नैस प्रेनो भाई सहीजवाब टके आयरियन का भी सहीजवाब नाइस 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 ओके यू टेल मी 49 का क्या होगा को के 49 का भी वेरी नाइस मिष्टी और रक्षय बिल्कुल सही जवाब है 49 का भी प्रो बायोटिक्स एक ने प्रो बायोटिक्स का इस्तेवाल होता है डायरी और पोल्ट्री डिसिस इसका ट्रीटमेंट के लिए योगर्ट इस अ मिल्क प्रोड़क्त प्रेड्यूस विद्ध हेलप ओ ओके बताओ कौन से किस बैक्टीरिया को या फिर किस माइक्रोब का इस्तेमाल करके योगर्ट बनता है अरे यार बहुत ही सिंपल सवाल है तो 50 का ए होगा अक्षे बोल रहा है ठीक है बाकी लोग को क्या लगता है ओके हाँ मयूर का वापस आ गया है 50 का ए वेरी न चलो डाश इस पावर्फुल अंटीबाटिक अगेंस ट्रिट्मेंट ऑफ ट्यूबर किलोसिस याद है अंटीएस्सी का सवाल जिनोंने अंटीएस्सी दी थी सबको याद होगा वेरी नाइस प्रणव ने भी बल्क में शुरू कर दिया भी नाइस तो अक्षे और प्रणव कि मुझे इसका एक मार्क बिला था मुझे अभी भी अच्छा लगता है यह सोच कर कि मैंने इसको प्रैक्टिस किया था इंटीएस्सी के पहले चलो डाश इस यूज इस दे कमर्शियल बेकरी इंडस्ट्री जो बेकरी होती है जहां से तुम ब्रेड वेड लाते हो उप्स च hephy ऑचा 51 भी तो पहली हो गयता रहे वह तो हो गया तो 52 का क्या होगा जैसा आता है yeast का और उसको जब आप इस्तेमाल करते हैं तो उसमें कुछ additional आपको nutrients मिलते compressed yeast में ठीक है so bakery का bread और घर के bread में फरक यही है कि घर के bread के अंदर क्या होगा nutrients कम होगे comparatively डाश is a substance obtained by microbial processing that rolls as artificial sweetener अच्छा artificial sweetener मतलब जैसे आपने sugar free के बारे में सुना होगा उसको आप अर्टी विश्यल sweetener केते हैं तो 53 का क्या बोल रहे है सब लोग देखते 53 का मयूर ने कुछ नहीं लिखा है से 53 लिख दिया है अच्छा बाकी लोग को क्या लगता है 53 क्या होगा अरे अक्षे अक्षे 54 पर उससे कूद गया 53 तो बता हव फिफ्टी ट्री अच्षि पोल रहा है 53 घ्च बोल रहा है 53 एप योगा जैन्तिण्स बाकी लोग को क्या लगता है अ कोई वां कि लोग को क्या लगता है उससे कुछ सीखते नहीं है अब सीखड़े की बात यह है कि तुम्हारी वो टेबल परफेक्ट नहीं है ना सी है ना ए है दोनों गलत है टेबल याद करो पेस नमबर 81 दा करेक्ट आंसर इस जायली टॉल अंडरस्टूड दा करेक्ट आंसर इस जायली टॉल हाँ प्रणव को सबने साइज जाब दिया है जायली टॉल चलो एट अर्लिए स्टेज अफ डेवलप्मेंट दो अर्गयानिजम इस इन दे फॉर्म आफ मास ऑफ सेल विचार अल्मोस्ट अलाइक दोस सेल्स आर कॉल्ड अरे शिवा एकदम साइलेंट हो गया शिवा भाई आंसर करो 50 क्या है ये 54 54 का मयूर ने बोलाए ये अक्षय ने बोलाए ये बाकिर लोग को क्या लगता है तक 54 का क्या लगता है बाकिरा को हाब आरियन भाई गलत बनए ये बता हो 54 ना कुए होगा अरे यार मेरी concurос है चलो भई बताओ बताओ 54 का क्या होगा और मैं क्या सोच रहा हूँ मैं क्या सोच रहा हूँ तुम लोग आंसर करो और आंसर करते करते मुझे यह भी बताओ मैं सोच रहा हूँ हमें क्विज लेंगे ठीक है सीटी छोड़के मतलब सीटी का नहीं ठीक है ऐसे यह कोई तो एक स्पेशल दिन देखकर जैसे फॉर एक्जामपल अभी आज क्या है 25 जुलाई तो अगले कुछ दिनों में कुछ स्पेशल डे आ रहा है किसी को कुछ पता है क पंदरा ओगस्ट के पहले ठीक है किसी को कुछ पता है किसी को पता है बाही जलदी जल्दी कर खाना खाने बुला रहे है पांच मिनिट और अभी थीक है बस पांच मिनिट और लेंगे quiz एक काम करते सुनो ने ने quiz ही लेते हैं आज हम next session में हम कुछ questions और diagram ये हम discuss करेंगे ठीक है चलो भई किसी को पता है कुछ ऐसा दिन आ रहा हो एक अच्छा सा एक auspicious सा ठीक है किसी को अगर पता है तो बता दो प्लीज चलो 55 का बताओ 54 का stem cells बुलकुल सही जवाब है आरियन भाई correct है प्रणो भाई correct है नाइस और ओके अरे अक्षे 58 पे पहुंच गया है 55 है अभी 55 which of the following is important requirement 55 का डी बोल रहा है ओके वेरी नाइस फ्रेंट्चिप डे नाग पंच में अरे भाई यार और कुछ है क्या और कुछ है क्या और कुछ पता है किसी को हा तो all of the above is the correct answer मयूर भाई बिल्कुल सही जवाब है तो blood group भी चाहिए तुम्हें डीजीज भी तुम्हें पता होनी चाहिए कि कोई डीजीज तो नहीं है और एज भी पता होनी चाहिए वेट रहा कि नीचे वालों का तुम्हा ओर्गन ट्रांस्प्लांटेशन के लिए नहीं लेजा सकते हैं है कि रही येस अविलिबिलिटी ऑफ डैश इन इंपॉर्टन रिक्वार्मेंट इन अर्गन ट्रांस्प्लांटेशन 56 का क्या बोल रहे 56 का अक्षे बोल रहा है 56 की दर बोला अक्षे ने 56 का आंसर ही नहीं दिया लगता है अच्छा देखकर बता तो ओके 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 येस वेरी नाइस प्र सही है भै सही है 55 का डी हां 55 का डी होगा सही बात है 56 का क्या होगा हाँ सी है सही जवाब डोंगर नाइस सही जवाब डोनर इस दे इस चिप महीं किया अच्छा मुझे 56 दिखा नहीं तो लाइट is why मुझा कही पर दिखने रहा 56 आंसर किया होगा हाहि किया है किया है сबद लेखित इस ईलेटिज और गया का क्या होगा इंसिलिन प्रोड़क्शन hist start by the knife मय表 बॉल रहा है 57 कड़ी होगर मै soula Zurich चुनका नेले तो मान लेते हैं तुम्हारी बाद जाही सभाउड है डाइबिटीज है कि नहीं लिवर में इंसिलिन प्रोडक्शन रुख गया या कम हो गया तो उसको हम कहते हैं डाइबिटीज चलो भई ट्रांसजेनिक रॉप पोटेटो जेनरेट इम्मिनिटी अगेंस्ट विज डिसीज कौनसी डिसीज की इम्मिनिटी आती है उससे पाच मिरिट पहले दिया है हाँ हाँ दिख्या दिख्या वन ऑगस्ट फॉरस डे अच्छा भई फॉरस डे भी होता है ओके ओके ठीक है मैं फॉरस्टाम नहीं होगा तो त्रांस중에 प्लांट हें चलो कोई भी क्षण केप नहीं चाहाए सभी बात बी लिखा है, बाकी लोग को क्या लगता है, बी होगा क्या, तो जी हाँ, सही जवाब है, cholera, यह कि नहीं, ट्रांसजरिक raw potatoes क्या होते हैं, सबको पता है क्या, प्लीज एक बार सिर्फ yes लिख दो, अगर सबको पता है तो yes लिख दो, किजी को नहीं पता है तो no लिखो, मयूर क्या बोल रहे है इस चीज के बारे में, मयूर बोल रहे है a, अकशे a ठीक है, बाकी लोग को क्या लगता है, अच्छा कोई बता सकता है मुझे, चले last question है, लास्ट एक-दो question है, लास्ट एक-दो, ठीक है, 60 तक ही 61 तक खतम करेंगे आज का क्विस ठीक है यह last question आज के लिए 61 चलो कोई मुझे बता सकते है क्या yes या no आपको पता है कि नहीं पता है इसके बारे में yes या no do you know about transgenic raw potatoes ओके लेट भी सी हा सही है सही है सही है वेरी नाइस बिल्कुल सही जवाब 59 का होगा ए डॉक्टर नॉर्मन बॉर्लोग इनका यूएस के ग्रीन रेवल्यूजन में बहुत ही important contribution था इंडिया में डॉक्टर एमेस स्वामिनाथन इंडिया के milk revolution मतला मीं white revolution डॉक्टर वर्गिस गुरियन और हमारे transcription के प्रोसेस में ट्रांस्क्रिप्शन वाले प्रोसेस के अंदर जो कोडॉन्स होते ना कोडॉन्स अंटी कोडॉन्स उनके कई सारे सर्ट के बारे वे डॉक्टर हर गोविन खुराना के उन्हें रिसर्ट किया था जिसके लिए उनको नोबेल प्राइस इंशनों के लिए यूज होने वाला टर्म नहीं है यह जानवरों के लिए यूज होने वाला टर्म है that's why this is the wrong answer ठीक है वादब the you can say क्या कहते है infertile women में वैसे भी कैसे हो सकते है देखो insemination में semen होता है semen मतलब males का तो infertile women का तो संबंधी नहीं आता है इसमें है कि नहीं तो infertile women तो वैसे भी गर रहते है और infertile men दिया हो तो इनसानों के लिए टर्म इस्तेमाल नहीं होती है यह जानवरों के लिए इस्तेमाल होने वाली आइनिमल husband दी 61 का क्या दे रहे देखते हैं एक सेकड़ ओके 59 में पे मैं भी confused हो गया था हाँ मुझे पता है प्रणो भाई at last मैं भी आपके तरह स्टूडेंट यू तो आई कैन अंडर्स्टाइड नहीं चलो 61 का अक्षे ने सी बोला है मयूर ने भी सी बोला है अच्छा इतना बोल ही रहे तो मान ही लेते हैं सही बात है मिश्टे ने भी सही दिया येस करेक्ट तो आज का सेशन यही पर खतम करते थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग एक सेकंड रुख जाओ थोड़ा एसे music music चालू कर देते और मैं देखता हूँ अगर फॉरेस्टे जो बोल रहा है प्रणो भाई सही है तो हम क्या करेंगे पता आज देखो तो वह थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग अगले सेशन में कल रात को साढे आट बजें कम्पिटीशन होने वादे कल रात को तो सभी लोग आ जाना साढे आठ बजें इन तो वह थैंक्ट इस फॉर वहचिंग्स बाए बाए वाई व्रीबन बाए बाए ठीक है बाई-बाई बोल दो सभी लोग बाई-बाई और कल आ जाना साड़े आट को और साड़े छे को पता नहीं तुम लोग क्यों ने आते हो साड़े छे को काफी अच्छी खासी पढ़ाई होती है हमारी ठीक है तो सभी लोग बाई-बाई बोल दो चलो बाई राउंड फिगर करना 70 मतलब राउंड फिगर 70 करना मतलब वट डो यू मीन भाई हर रोज कितने बजे होता है लाइव साड़े आठ साड़े चे को होता है 10 स्टांडर की ठेरी जो कि अभी हम ग्राविटेशन पढ़ दे और साड़े आठ को होता है प्ली 70 तक कर ले सिर्फ अबी बहुत लेट हो गया है मुझे बंद करनी पड़ेगी ठीक है आय विल हक्तु भाई तो फॉरेस ठीम रखना आव बही देखेंगे देखेंगे नशो पर स्कॉंशिक करना पड़ेगा मुझे उसके क्षेशन निकालने पड़ेंगी टभी तो मैं गुटनाइट स्वीट्रीम्स अरे भाई साड़े नौब प्लीज अभी खतब करते कल लेंगे ना बचे हुए कल लेंगे कल नहीं तो पड़सो जब भी हम करेंगे साइस्टू का एक और क्वेस्ट हम और क्वेस्टन ले लेंगे ठीक है चलो भाई तो अगर तू बढ़ लोगे तो अच्छा रिविजन हो जाएगा इसलिए बैटो बूलता हो साड़े छे को भी आ जाये तो थैंक्स फॉर वाचिंग सर मी तुम्हाला टेलिग्राम वर पर्सनल मेसेज के ला ओके ओके मी बगतो आरियन मी बगतो प्लीज मेरे लिए अरे भाई क्या यूटुबर बने गा रे तूप्लिज गरले चलो करते डिषके सबेंटी तक करते डिष्टों और टा तक पब बता एंसर सेबेंटी तक करते है ठीक है कर लेते हैं सब्सक्राइब बीटी डबल्यू मतलब बाई दवे बीटी डबल्यू बीन्स बाई दवे चलो भई बताओ बताओ on to come to it सब्सक्राइब ब्रणाओ को सब्सक्राइब यह अंबोक्सिंग देखी थी क्या है ऐसे सब्सक्राइब यॡज़ थी इसलोग क्या सब लोग आज़ सर में तुम्हाला टेलेग्राम पर मेसेज कर लाए प्लीजु रिपलाइ भाई अभी class चल रही है, class खतम होते ही, मैं आपको reply कर दूगा, class खतम होते ही, 10-15 मिनिट मैं आपको reply कर दूगा, ठीक है, अरियन भाई, मेरी जान तु है, चलो भाई, answer करो सभी लोग, answer करो, 70 तक कर लेते, चलो, ठीक है, 70 तक कर लेते, मैं टेलिग्राम पे भी सबको बता देता हूँ, ओके एक सकेड़, 70 तक कर रहे है, ओके, yes, सबको बता दिया, टेलिग्राम पे भी, भाई, आरियन भाई, मैं बाद में आपको, respond कर दूँगा, ठीक है, reply कर दूँगा, ओके, yes, मैं आपको बाद में reply कर दूँगा, class के बाद reply कर दूँगा, ओके, तो 62 का, यह, यह music one करो, yes, तो 62 का बोल रहा है, bowl warm, very nice, very nice, तो bowl warm नमके एक insect होता है, वो cotton पे आकर बेढ़ जाता है, तो biotechnology से क्या करते हैं, cotton के genes के अंदर एक ऐसा, एक ऐसी चीज इंटिग्रेट कर देते हैं, जिससे की bowl warm आते ही, cotton को खाते ही, खतम, bye bye, tata, good bye, गया, खतम हो जाता है, वो bowl warm, okay, चलो, cell dash starts from 14th day of conception, बताईए, 63 का D बोल रहा है, मैयूर, okay, division, गलत है भाई, division is wrong, थोड़ा सोचो, थोड़ा ऐसा सोच के दो, इसे थोड़ा सोच के answer दो, okay, सोच के दो, ओके, hello current भाई, hello, hello, आज काफी लेट आए हो current भाई, चलो, चलो, आंसर करो, ये बताओ, इसका क्या होगा, 63 का, current भाई, बहुत दिनों बात दिखे, और बहुत लेट आए है, बहुत दिनों बात नहीं दिखे, दिन में भी आये थे, शाम को भी, लेकिन छोड़के चले गए थे, भाई, आज, बहुत सरदी हुई है, चलो, भाई, बताओ, क्या होगा, और कौन है, भाई, लाइब चार्ट में हाई डालो तो, मयूरे आरियाने प्रणों है करन, और कौन है, चलो, भाई, बताओ, क्या होगा, सेल वाट, स्टार्ट फ्राम पूर्टीन तडे, क्या होता है, 63, क्या होता है, अज, गले की तो ऐसी तैसी हो गई है, चलो, बताओ, बताओ, क्या होगा, हाँ, करेक्ट, मिष्टी ऐस जॉइन अगें, 63 का A, आरियन बोल रहे है, 63 का B, डिफ्रेंसियेशन, हाँ, करेक्ट, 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 लेट हो गया, जरा कोई बात नहीं, कल से साढ़े आट को आजारा करन, ठीक है, रोज क्विज होता है, साढ़े सुरो, जिनको नहीं समझ में आया, कंसेप्शन का मतलब है, कि यूटरस के अंदर, जो तुभारा ये हो गया, कहते है, फर्टिलाइजेशन हो गया, फर्टिलाइजेशन मतलब, वो जो ओवम है, और जो स्पर्म है, वो मिल गए, ठीक है, उसको कहते है कंसेप्शन, तो उस क के चौधा दिन बाद क्या होता है, यह पूचय उनले, तो पहले तो जाइगॉट फ़ॉर्म हो गया, वो दोनों मिलकर, अब उसका धीरे-धीरे बनके, एंब्रियो बन जाता है, वो एंब्रियो कैसे बनता है, वो एंब्रियो इसलिए बनता है, क्योंकि यूट जो है, वो तो यह चौदा दिन बाद यह डिफ्रेंसियेशन होना स्टार्ट हो जाता है चलो और बताओ इंडिया एंप्रोविंग प्रोड़क्टिविटी बाइं लॉंचिंग प्रोग्राम एन्केम 16 64 का क्या होगा सबसक्क्राम नव खेंगी IT फॉपने होना जाना टीकते मैं और एक नहीं सारे । पाप्राम साला है can you tell me 64 का क्या होगा मयूर ने बोला है ए ओके 64 का हा सही जवाब है correct एक्वा कल्चर होगा अरे शिवा भाई is back yes शिवा भाई हेलो हेलो तो very nice it will be aqua culture aqua culture बतला अब समुद्र में आफर आप कह सकते basically NKM का full form क्या है नील क्रांती मिशन नीला क्या होता है यह होता है ना water पानी तो पानी से related है चीज फिश वगरा ग्रो करना अलग-अलग टाइप की ठीक है इसको हम कहता है aqua culture चलो डैश अर प्रेजेंट इन अंबिलिकल कॉर्ड बाई विच दे फीटस इस जॉइंड तुदी यूटरेस अफ़ दो मतर क्या होता है अंबिलिकल कॉर्ड में क्या होता है ओक्टेसीफीफॉर का ए बौला है। सहीं जवाब है। सभी लोग बिलकुल सहीं जवाब दे रहे हैं। अंबिलिकल कोड्ड में क्या होता है। क्या होता है। 65 बोलरा है, जाहे हैं स्टेमसेल्सुअ, वेरी नाइस प्नम हो भाई। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब, very nice, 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 सही जवाब, सभी लोग बिल्कुल सही जवाब दे रहे, very nice, umbilical cord, umbilical cord क्या होती है, सबको पता है क्या, अगर पता है तो yes लिख दो, umbilical cord सबको पता है क्या, फटाफट येस लिख दो अगर पता है तो और नो लिख दो अगर नहीं पता है जल्दी से बताओ अंबिलिकल कॉर्ड क्या होती है सबको पता है कि नहीं है यह चीज मैं पूछ रहा हूँ 66 का क्या लिख रहे है लोग let me see हाँ very nice करन मिष्टी आरियन साथ और प्रणव और मयूर सब लोग बिल्कुल सही जवाब दे रहे है वेरी नाइस और सबको पता है अंबिलिकल कॉर्ड क्या होती है 66 का दे रहे है लिक्विड नाइट्रोजन वेरी नाइस तो लिक्विड नाइट्रोजन क्या है एकदम ठंडा रहता है उस ठंडे ठंडे लिक्विड नाइट्रोजन के अंदर स्टेम सेल्स को प्रिजर्व कि liquid nitrogen is the correct answer मैं थोड़ा उपर खिसक जाता हूँ येस और देखते 67 I think C क्या है phenyl ketonorea arises due to genetic changes in हाँ C गलत है C गलत है 67 हाँ किसी को पता है 67 अच्छा नहीं पता 70 नहीं पता 70 नहीं पता या 70 और नहीं पता अच्छा देखो करन को पता है umbilical cord क्या है Aryan को पता है बाकी लोग को पता है क्या प्लीस तेल भी umbilical cord क्या होती है joint of mother and baby where nutrition provided to baby correct nice Aryan को पता है very nice और किदर जूड़ी रहती है umbilical cord हाँ very nice umbilical cord is the food passage joint to baby और umbilical cord किदर जूड़ी रहती है को पता है مुझे किदर जूड़ी रहती है umbilical cord कहा जुड़ती है mother की uterus से हमें कहा पे से जुड़ी रहती है umbilical cord can you tell में किदर जुड़ी होई रहती है हाँ पता है बच्चे की नाभी से जुड़ी पाई very nice अब्सेवाप ऐसे ही जवाब मैयूर भाई बिल्क्ul सही शिंती सेवाब लिवर डाइस करेख्ट लिवर इस धाकरेक। अंसर जो मारे लिएर सेल्स होते हैं जिनको हम हो हाम हीपाटिक सेल्स एंएई क क्या भूते ज़सको करें यार सब्सक्राइर ? इसोड बोलते हैं कि ग्रिया पर हzię विश्बभ विश्बव कर के बताते हूं या ही पै्टोष है साइट्स हाँ हाँ ही पैटोष साइट्स है निगुफ है विश्बभ उसमें अगर genetic changes हो जाए तो phenyl ketonuria हो सकता है 68 का क्या होगा हाँ तेरे subscriber fast grow हो रहे है हमको भूलेगा तो नहीं आरे नहीं नहीं जो लोग शुरुवात से जुड़े हुए उनको मैं कभी नहीं बोलूगा जैको ठेके जो लोग शुरुवात से उनको मैं कभी नहीं जुरूँगा पता है उके मिष्टी को भी पता है नेवल हाँ करेक्ट हमारी नाभी जिसको नेवल कहा जाते है वहाँ पे umbilical cord होती है चलो यह बताओ यह कौन बताएगा मुझे 68 का कौन बताएगा 68 का A और B अरे मयूर शौर नहीं है ओके लेटस सी बाकी लोग को क्या लगता है 68 का क्या होगा क्या होगा 68 का सबको पता है तो हाँ यह ओप्शन्स आर करेक्ट B इस दे करेक्ट आइजसर नॉस्टॉक नॉस्टॉक होता है एक और्गानिजम उसको as a bio fertilizer इस्तेमाल किया जाता है ओके नॉस्टॉक चलो अल्कोहल consumption mainly affects which system कौन से system को affect करता है भई कौन से system को affect करता है अंबिलिकल कॉर्ड is joined to placenta और नाभी नाइस वैसे नाभी को placenta नहीं कहते है प्रणों भई बट ओके इस गुड करेक्ट है 68a, 68c oh confusion b is the correct answer b is correct ओके आरियन और करंट b is correct चलो हाँ शिवा भई करेक्ट यस अल्कोहल consumption mainly affects which system अरे भई क्या है ये 69 और 70 दोनों जवाब तो जल्दी मयूर बोल रहा है हाँ भई अब तुम डिलीट कर लो मैंसे यही बचा था very nice nervous system हमारा जो nervous system है वो हो जाता है affect और हमारा brain फिर फिर malfunction करने लगता है जिवाण लो laughter club is a remedy to drive away last question है अभी बस थेख है अभी बस मैं थक गया मैं थक गया भी बोल बोल के पहले ही सर्दी हुई है हाँ चलो भाई बाई येस correct है 70 का भी होगा stress very nice चलो भई तो thank you so much for watching आज का session यही पर खतम करेंगे okay thank you so much मिलेंगे अगले session में कल रात को साड़े आठ बजे quiz होने वाला है competition वाला सब लोग आ जाते और forest day जो बोला था प्रणो भाई ने उसको मैं चेक करूँगा कि forest day कब है उस दिन अब एक special GK quiz लेंगे ठीक है forest day के occasion पर चलो भई तो thanks for watching मिलेंगे अगले session में very nice बिल्कुल सहीज़ आप देरे चलो भई बाई ओके चलो भई बाई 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 everyone प्लीज रीड मैं मेसेज हाँ पढ़ लूँगा पढ़ लूँगा बाई बाई ओके बाई yes see you soon see you tomorrow चलो बाई